एक से लेकर 31 अक्टूबर तक ब्रस्ट कैंसर अवियरनेस मन्थ की रूप में मनाया जाता है। जिन्होंने किस तरह की सावधानिया बरतनी चाही इस संभन में अपनी प्रतिक्रिया साजा की है। जहां पर बहुत ही जानकारी जो है यहां दी जाएगी और ब्रेस कैंसर के प्रति जो है जागरूपता भी यहां की जाएंगे हमारे साथ डॉक्टर से किंग्सवे अस्पताल के उनसे हम जानेंगे कि क्या आज कारेक्रम में मतलब होने वाला है क्या बता हुआ। मैं किंग्सवे हॉस्पिटल में मेडिकल उंकोलोजिस्ट हूँ और कैंसर रोग विशेशक्य अक्टोबर महीने हर साल ब्रेस्ट कैंसर अवेरनस मन्त की तरह सेलिब्रेट किया जाता है। और इस महीने हम आम जनता को जागरुक करते हैं कि ब्रेस्ट कैंसर महिलाओं में होने वाला सबसे कॉमन कैंसरों में से एक है। लगबग 25-30% कैंसर जो महिलाओं में होता है वो ब्रेस्ट कैंसर होता है। और यह अरली स्टेज में अगर डाइग्नोसिस होता है, तो यह क्यूरेबल मतलब ठीक हो जानने वाली बिमारी है. कैंसर को जल्डी डिटेक्ट करने के लिए जागरुकता होना सबसे जोरी है, और यह जागरुकता फैलाना is a continuous process, क्योंकि हर साल अगर हम करेंगे, तो नए जेनरेशन आते हैं, और हम हर साल नए लोगों को जागरुक करते जाते हैं, यह जो हम आज प्रोग्राम किये हैं, यहा सबसे अच्छा है, यहां तक कि अगर स्टेज फॉर में भी डाइग्नोसिस होता है, तो सबसे अच्छा रिजल्ट आज के दिन ब्रेस्ट कैंसर का ही देखा जाता है, नए टेक्नीक जिसमें टार्गेटिद थेरेपी, हॉर्मोनल थेरेपी और इम्मिनो थेरेपी का यूज स्टेज फॉर कैंसर को भी हम काफी टीन से पांच साल या कई बार उससे ज़्यादा भी हम अश्चा है, जब हम स्टेज वन, स्टेज टू में या स्टेज थी कैंसर पेशेंट तो हम उन्हें ठीक कर सकते हैं और उन्हें नॉर्मल जिन्दगी दे सकते हैं, इस ब्रेस्ट कै के इलावा, टार्गेटिद थेरेपी, हॉर्मोनल थेरेपी, इम्मुनो थेरेपी और ADC, एंटीबॉडी ड्रग कॉंजुगेट्स यह हम इस्तेमाल करते हैं। स्टेज वन में और स्टेज टू में ज्यादा तर हम पहले सरजरी करते हैं और बाद में कीमो थेरेपी और जिनको रेडियेशन की जरुत हैं उन्हें रेडो थेरेपी देते हैं। आज के दिन कई पेशेंटों को कीमोथेरेपी की जौरत ना परे ये जानने के लिए भी कई advanced test हैं जो genetic testing हमों बोलते हैं in genetic testing में हमें ये पता चलता है कि किन पेशेंटों को कीमोथेरेपी की आवशक्ता नहीं है इसके इलावा कई सारे cancer जिसमें से breast cancer वार्सिक हो सकते हैं मतलब hereditary जिसमें जो high risk population है खासका young age जिसमें जिने breast cancer हो रहा है triple negative breast cancer है या फिर जिनके family में 2 या 2 से ज्यादा लोगों को breast और ovarian cancer हुए है उन सभी patient को हम genetic testing के लिए समझाते हैं अगर genetic testing में उनके mutations positive आते हैं तो family members के genetic testing करके उन्हें हम पहले से बता सकते हैं कि आपको cancer होनी की संभावना काफी जादा है जिससे हम देख रहे हैं कि cancer का मतलब प्रमान जो है भारत में अभी बढ़ रहा है तो क्या बताना चाहोगे youth specially हम देखते कि youth इसमें बहुत जाता मतलब सरवाय हो रहा है breast cancer में हम देख रहे हैं कि बहुत सी youth जो है उन्हें भी गुजरना पड़ रहा है इंडेस्टिलाइजीशन के साथ सहरी एरिया में breast cancer ज्यादा देखा जाता है इसमें कई सारे factors होते हैं उसमें से हमारे dietary habits भी बहुत प्ले करते हैं उसके इलावा late marriage इसके साथ late बच्चा होना breast feeding ना करना ये सब कारण contribute करते हैं जिसके कारण breast cancer पहले की मुकाबले हमें जादा दिखते हैं breast cancer के लिए हमें screening test कराना चाहिए जिन में family history है उन्हें हम early age से screening चालू करते हैं जैसे 25 साल की उमर से और जहां breast cancer family history में नहीं है तो हम वहाँ पे उन्हें 40 साल के बाद से दो साल में एक बार और 50 साल के बाद सालाना mammography के लिए advice करते हैं यहां पे हम mammography screening के लिए camp भी लगाए हैं जहां पे हम coupon भी दे रहे हैं जहां वो free mammography करा सकते हैं जो eligible patients हैं बिलकुल cancer वैसे भी cancer का नाम लेते ही मतलब लोग घबरा जाते हैं जाहे वो कौन सा भी cancer हो महिलाओ को आप क्या बताना चाहोगी अगर वो cancer से गुजर है breast cancer के इससे गुजर है तो किस तरह से मतलब ना घबराते हुए किस तरह से treatment को वो यह करे क्या बताना चाहां मैं Dr. Mona Rai, मैं Kingsway hospital में pain and palliative care consultant हूँ और मैं primarily oncology team के साथ काम करती हूँ. सो cancer care के मैं उस spectrum पे हूँ जहां पे unfortunately cancer advanced stages में आ जाता है. सो उस समय बड़ा मन को तकलीफ होती है कि काश ये patient early detection कर लेती हैं या early screening हो जाती हैं तो then you know survival के chances काफी significantly बढ़ जाते हैं. तो but nonetheless ऐसा लगता है कि ठीक है अगर cancer diagnose हो भी गया तो सबसे पहला मेरा request सब लोगों से ये है कि proper consultant के पास जाएं consultant से बात करें बहुत बार क्या होता है? सुसाइटी में इतने सारे myths उसके बारे में हैं या इतनी सारी धारणाएं बन चुकी हैं गलत cancer के बारे में कि लोग वहीं डर के की कि कीमोथरेपी से फलाना हो जाएगा बाल चले जाएंगे या अड़ोसी पड़ोसी बिना साइंटिफिक बेसिस के कुछ जाएट कर देते हैं कि आप मच जाएए आप जड़ी बूटी कर लीजे तो वह बहुत गोल्डन ऑपरचुनिटी होती है जो वह महिलाएं लूज जाएट सो उस पॉइंट पे और मैं इतना क्लोज ली उनके साथ काम करती हूं कैसा लगता है कि अहर महिला को एक तो रेगिलर स्कृणिंग करते रहना चाहिए और अगर डाइग्नोस हो भी जाए तो देर इस नथी तो फियर इस बिकास साइंस इन टेक्नोलोजी इतना अड ना चाहिए तो आपको साथ करते रहें प्रक्रावेशन करणा तो इस डाइट अगर जाता है तो फिल प्रक्राइट प्रक्राइट करें और इसी वचे से आज एक प्रोग्रम भी हुआ है आए तो आपको साइटी में आवेर्नेस जाए कि इसके बारे में डर मिच गलत धारन हैं हम बस्ट कर सके सो यह हमने रेखा कि पूरे देश भर में जो है अक्टूबर में यह ब्रेस कैंसर के अवरनेस के लिए माना जाता है और उसी तरश पर किंग्स वे अस्पताल द्वारा आज जो है यहां पर आवरनेस कारीकरम कारिजन किया गया और उसी के तहट जो है डॉ जिटमेंट करें ताकि कैंसर जो है वो क्यूरेबल है कैमेरा परसन अमोल के साथ शितिजा देश मुख बीसे नियर्स नाकपूर